अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं stitching विद amna। आज मैं आपके साथ flat collar की कटिंग और stitching शेयर करूंगी। सबसे पहले आपने कमीज़ की फ्रंट साइड ले लेनी है और हम जो है वो चौड़ाई का निशान लगाएंगे। पहले साढ़े छः इंच के ऊपर मैं इसकी चौड़ाई लूँगी। अगर आप चाहें तो सात इंच पे भी जो है वो ले सकते हैं। इंची टेप को हम इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ पर इस तरह से रखेंगे। अगर आपके पास चौक है या कुछ भी है तो आप उसके साथ जो है वो निशान लगा लें। फिर जो है वो हम इसकी लंबाई का निशान लगाएंगे जो कि मैं साढ़े तीन इंच लूँगी। ये देखें, यहाँ पर हम इस तरह से निशान लगा लेंगे। उसके बाद हम स्केल की मदद से सीधी लाइन खींचेंगे। ये देखें इस तरह से, और इधर वाली साइड पर भी सीधी लाइन खींचें। गुलाई हम करेंगे गले की, ज़्यादा डीप नहीं करनी, थोड़ी सी लाइट रख कर हम जो है वो इसकी गुलाई कर लेंगे। ठीक है, कैंची की मदद से कट कर लेंगे। ये जो दरमियान का कपड़ा है वो आपने फेंकना नहीं है, ये हमारे इस्तेमाल में आएगा बाद में, ये वाला कपड़ा। तो बैक गला लिया है मैंने, जो फ्रंट पे हमने गले की कटिंग की थी वो वाला फैब्रिक हम इस तरह से रखेंगे ताकि हम चौड़ाई में जो है वो निशान लगा लें। इस तरह से निशान लगाएंगे। फिर उसके बाद आधा इंच डाउन जो है वो हम गले का निशान लगाएंगे यहाँ पर इस तरह से। ठीक है, स्केल की मदद से लाइन खींच लें सीधी। यहाँ पर इस तरह लाइन खींचेंगे और हल्की सी उसके बाद गुलाई करेंगे और कटिंग कर लेंगे। सादा सी है, आप इस मेथड को फॉलो करें तो जो है वो आप अच्छे तरीके से बैंड जो है वो लगा सकते हैं। विंटर ड्रेसेस के ऊपर ज़्यादातर नॉर्मली ज़्यादा लगाए जाते हैं क्योंकि गर्मी ज़्यादा नहीं लगती ना, तो गर्मियों में नहीं लगाया जाता क्योंकि सर गर्मी होती है, तो इसलिए यहाँ पर इसकी कटिंग करेंगे। और इस फैब्रिक को भी आपने जो है वो संभाल के रखना है। इसकी मदद से हम जो है वो अपनी बैंड की कटिंग करेंगे इस तरह से। ठीक है, मैंने जो है वो बुकरम लिया है साढ़े पाँच इंच चौड़ाई में और इस तरह से नौ इंच लंबाई में, इस तरह से इसकी लंबाई लेनी है आपने। ये वाला फैब्रिक जो है ना वो हम फ्रंट गले वाला इस तरह रखेंगे यहाँ पर और ऊपर वाली साइड पर निशान लगा लेंगे। ठीक है, निशान लगाने के बाद इसको यहाँ पर उठा के रख लेंगे और जो बैक गले का है ना वो यहाँ पर रखेंगे हम इस तरह से, और ये वाला इसके साथ यहाँ पर मिलाएंगे।
और ना हम बिल्कुल इसके साथ साथ जो है वो निशान लगा लेंगे। यहाँ पर इस तरह से देखें, ये देखें, बिल्कुल जो है वो ना निशान लगाएंगे। और फिर ना हमने दो सूत्र बढ़ाकर एक निशान लगाना है। आप चाहें तो इंची टेप से निशान लगा लें, वरना आप हिसाब से निशान लगा लें। फिर पौने इंच के ऊपर हम इस तरह से डॉट्स लगा लेंगे और फिर इन डॉट्स को मिला देंगे अपनी बैंड की कटिंग के लिए। ये देखें, ये जो हमने दो सूत्र का निशान लगाया था उसके ऊपर कटिंग करनी है और एक ये कटिंग करनी है। कि flat collar हमारा कट के तैयार हो चुका है। मैंने उसको एक फैब्रिक के ऊपर चिपका लिया है इस तरह से और ग्लू की मदद से मैंने जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको साथ साथ चिपका दिया है बिल्कुल। और बैक साइड पर मैंने ग्लू की मदद से ही एक लेस लगाई है। अगर आप चाहें तो लगा सकते हैं, नहीं तो आपकी मर्ज़ी, ये ऑप्शनल है। ये मैंने लेस को उल्टा रखा है और बिल्कुल बुकरम के साथ साथ जो है वो सीधे कपड़े वाले की तरफ ना मैंने इसको जो है वो चिपका लिया है। चिपकाने के बाद एक एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने लिया है, उसको आप सीधा रखेंगे इस तरह से और इस तरह से इतना इतना इर्द गिर्द से छोड़ने के बाद यहाँ सिलाई लगा लेंगे। यहाँ से सिलाई इस तरह से गुजारेंगे हम लोग और फिर जो दरमियान का एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट करेंगे और यहाँ पर हल्के हल्के कट लगा लेंगे ताकि फिनिशिंग के साथ हमारा मुड़ जाए यहाँ पर पेन। और ये देखें इस तरह से मुड़ गया है। मैंने इसको आयरन कर लिया है और आधे आधे इंच का फैब्रिक छोड़ने के बाद बिल्कुल साथ साथ मैंने जो है वो कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद ना इस तरह से आपने करना है और इसको मोड़ेंगे और बिल्कुल जो इसका सेंटर बनेगा ना वहाँ पर हम किसी भी चौक वगैरह से जो है वो निशान लगाएंगे। मैं देखें चौक से लगा रही हूँ। निशान लगाने के बाद कमीज़ की बैक साइड पर जो हमारा सेंटर का निशान है वहाँ पर बैंड को इस तरह से खोल के रखेंगे। और ये देखें बिल्कुल एक जितना कपड़ा हम जो है वो अंदर लेंगे सिलाई में और फिर यहाँ पर इस तरह से हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखें, ये देखें, और दूसरी तरफ भी हम इतना बैंड बढ़ा के रखेंगे और यहाँ पर हम जो है वो सिलाई गुजारेंगे। ये देखें, ये देखें, इतना बढ़ा के रखना है आपने, ये देखें। और फिर जो है वो एक जितना कपड़ा सिलाई में लेना है, एक्स्ट्रा या फिर कम नहीं लेना। ये देखें यहाँ पर हमारा हो जाएगा पूरा। और फिर इसको बैक कप, कपड़े की तरफ मोड़ लेना, इस तरह सीधा है ना, इस तरह उल्टा करेंगे। और बिल्कुल जो हमारी फट्टी हमने जो लगाई है ना, ये देखें यहाँ से हम सिलाई गुजारेंगे एक।
सिलाई गुजारने के बाद एक्स्ट्रा कपड़ा जो है वो कैंची की मदद से कट करेंगे और यहाँ पर हम इसको सीधी तरह फोल्ड करेंगे और जो है वो आपने कैंची की मदद से नोक लगा निकाल लेनी है और यहाँ पर इसको फोल्ड करके तुरपाई कर लेनी है। यहाँ पर इस तरह देखें, तुरपाई मैंने कर ली है। फिनिशिंग के साथ हमारा गला रेडी हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।